बच्चों चैप्टर फोर्टीन नहले पे दहला जो हम पढ़े थे, उसका जो आधा पढ़े थे, आज हम आगे पढ़ेंगे। देखो, बेचारा लकड़हारा रोने गिड़गिड़ाने लगा, सेठ जी, मुझ मुझ गरीब पर दया करो। गाड़ी का मतलब तो हमेशा लकड़ियाँ से ही होता है। गाड़ी और बैल आप ले लेंगे तो मैं तो भूखा मर जाऊँगा। बैल को हाँक, बैलों को हाँकते हुए व्यापारी बोला, भाई यह यह सब तो पहले सोच सोचा होता। अब गाड़ी और बैल के पीछे अपनी बात हार कर रहे हो। इतना तो सोचो, आदमी की कीमत आदमी की बात से ही होती है। बात के पीछे तो आदमी अपनी जान तक दे देते हैं। तुम गाड़ी के पीछे बात से मुकर रहे हो। लकड़हारा बहुत रोया और गिड़गिड़ाया। उसने बहुत मन्नतें, मिन्नतें की, पर व्यापारी टस से मस ना हुआ, नहीं हुआ। आखिर लकड़हारा हार कर अपनी गाड़ी और बैल वहीं छोड़ दिया, अपने गांव जा पहुंचा। दूसरे दिन गांव में बात फैल गई कि पड़ोस के गांव के व्यापारी ने लकड़हारे के बैल और गाड़ी रख ली। सबने भला बुरा कहा। किसने, किसी ने उसे दिलासा दी कि वह राजा के पास शिकायत ले जाए। किसी ने कहा कि व्यापारी के घर चोरी करवाए। धीरे धीरे यह धीरे धीरे यह खबर गांव के एक चतुर आदमी गोपी के पास पहुंची। वह चौधरी के पास आया। गोपी ने बड़े बड़े धूर्त के कान काट रखे थे। था वह एक नंबर का चालाक और चुस्त। हंसते हंसते बोला, भाई इसमें भला राजा के पास राजा क्या करेगा? व्यापारी को व्यापारी के जबान से ही नहीं तो मोड़ा तो मेरा नाम बदल देना। दूसरे दिन गोपी ने एक गाड़ी में लकड़ियाँ भरी और चला। व्यापारी की दुकान के पास उसने गाड़ी की चाल धीमी कर दी और भजन गाने लगा। व्यापारी ने लकड़ियों की गाड़ी देखी और उसके मुंह पर पानी आ गया। सोचा, चलो आज फिर एक गाड़ी और बैल की जुगाड़ कर लूं। आवाज़ देते हुए बोला, भाई गाड़ी बेचने निकले हो कि तान सुनने? गोपी गाड़ी रोक रोक कर बोला, सेठ जी निकला तो गाड़ी बेचने ही हूँ, पर सवेरे सवेरे का समय है, इसीलिए सोचा भजन ही गाता चलूँ। क्या हुआ बच्चों? वो लकड़हारा क्या करा, रोने गिड़गिड़ाने लगा और सेठ जी से बोला कि मैं गरीब आदमी हूँ, अगर आप मेरा गाड़ी और बैल दोनों ले लेंगे तो मैं कैसे चलूँगा, मैं तो भूख से मर जाऊँगा। बैलों को मारते हुए उसने कहा कि ये तो पहले ही सोचना चाहिए था, तुम तो गाड़ी और बैल के भी मुझसे सौदा किए हो, ये कैसे तुम अभी बोल रहे हो? लकड़हारा बहुत रोया गिड़गिड़ाया, उसने मन्नतें मिन्नतें करने लगे, उसको मांगने लगा, लेकिन व्यापारी क्या किया, उसके बात को सुना ही नहीं और गाड़ी और बैल को वहाँ रख लिया और उसको बोला कि जाओ। तो उसने गाड़ी और बैल को छोड़ दिया और चला गया। दूसरे दिन क्या हुआ, चारों तरफ ये बात फैल गई कि पड़ोस के गाँव में जो एक व्यापारी है वो उसका गाड़ी और बैल रख लिया। सबने उसको, वो व्यापारी को भला बुरा कहा, उसको बहुत गाली दी। वो किसी ने कहा तो किसी ने किसी ने कहा कि राजा के पास शिकायत लेकर जाए और किसी ने कहा कि व्यापारी के घर चोरी करवा दीजिए। धीरे धीरे यह खबर एक चतुर आदमी गोपी के पास पहुँचा। एक चतुर आदमी था उस गाँव में, वो उसका नाम गोपी था, उसके पास पहुँचा। वो कहाँ काम करता था? चौधरी के यहाँ। उसने बड़े बड़े धूर्त के कान काट कर रखे थे, मतलब बड़े बड़े धूर्त को चालाकी से चपड़ कर रखा था। वह एक नंबर चालाक और चुस्त था, वो बहुत चालाक था। हँसते हँसते बोला, भाई इसमें राजा के जाने के पास क्या है? राजा के जाने के बा, बात नहीं है, मैं ही इसको सब समझा सकता हूँ, नहीं तो मेरा नाम बदल देना है, इसना बो, ऐसा बोला। दूसरे दिन गोपी ने क्या किया, एक लकड़ी की गाड़ी भर लिया और व्यापारी के दुकान के सामने ही चाल को धीमी कर दिया और गाना गाने लगा, भजन गाने लगा। तो व्यापारी ने सोचा कि आज फिर लकड़ी के और गाड़ी और बैल मिल जाएगा, तो उसके मुँह में पानी आ गया। सोचा चलो आज फिर गाड़ी ले लेता हूँ, बोला और उसने आवाज़ लगाई, भाई गाड़ी बेचने निकले हो क्या और की तान सुन सुनाने? उसने कहा कि गोपी ने क्या कहा, सेठ जी निकला तो गाड़ी बेचने हूँ, पर सवेरे का समय है इसलिए भजन गाता चला जा रहा हूँ।